हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम class 8 book RS Aggarwal chapter 18 area of a trapezium and a polygon exercise 18 A question 11 को सॉल्व करेंगे। बच्चों, ये एक्सरसाइज 18 ए की फिफ्थ वीडियो है। अगर आप क्वेश्चन 1 से लेकर 10 तक की वीडियो देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, वहाँ से देख सकते हैं। बच्चों, class 8 के जितने भी हमने चैप्टर्स की वीडियो बनाई है सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, अगर आप देखना चाहते हैं तो वहाँ से देख सकते हैं। बच्चों, Question 11 है, the parallel sides of a trapezium are 20 centimeter and 10 centimeter. Its non-parallel sides are both equal, each being 13 centimeter. Find the area of the trapezium. हमने Trapezium का एरिया निकालना है। तो बच्चों, Trapezium हमारा किस तरह से होता है, इस तरह से ये Trapezium है। अब इसमें जो Trapezium में क्या है, जो हमारी नॉन पैरेलल साइड्स हैं ये भी क्या है, इक्वल है, ठीक है ना। ये साइड इसके इक्वल है और ये साइड इसके इक्वल है, ठीक है बच्चों। तो इसको नाम दे देते हैं पहले, है ना, नाम दे देते हैं। ये क्या है, ए बी सी डी, ठीक है बच्चों। और जो ये है कितनी, 10 centimetre, parallel side 10 centimetre, 20 centimetre, और जो नॉन पैरेलल साइड है ये 13 सेंटीमीटर, 13 सेंटीमीटर। अब बच्चों, जो हमारे एरिया का फार्मूला क्या होता है Trapezium का, 1/2 multiply sum of parallel sides into height, ठीक है बच्चों। अब हमारे पास पैरेलल साइड्स हैं पर हमारे पास हाइट नहीं है, तो हाइट क्या होती है, यहाँ से जो दोनों बेस के बीच में जो डिस्टेंस है उसको हाइट कहते हैं। जैसे एक ये देखो, ये हम ड्रॉ कर देते हैं तो ये क्या बन गई हमारी हाइट, ठीक है। और इसको हम नाम दे देते हैं एम, ठीक है बच्चों। अब हमने इस हाइट को फाइंड आउट करना है, तो इस हाइट को फाइंड आउट करने के लिए बच्चों हम कैसे करेंगे, अगर देखो ना, अगर हमें, हमें क्या चाहिए, ये वाली ची-, ये वाला पार्ट चाहिए, तो हमें ये क्या, इसके लिए हमें कैसे करेंगे, हम क्या करेंगे, पहले इन दोनों को इक्वल करेंगे, ठीक है। अगर हम बी से एक लाइन ड्रॉ कर दें इस तरह से, थोड़ा सा टेढ़ा, ठीक है, इसको नाम दे दें, तो ये क्या बन गया हमारा पैरेललोग्राम बन गया। अब पैरेललोग्राम में क्या होता है, जो अपोजिट साइड्स होती है इक्वल होती हैं, ए बी डी एन के इक्वल होगा और ए डी बी एन के इक्वल होगा, मतलब कि ए बी और डी एन कितना हो जाएगा, ये हमारा 10 सेंटीमीटर हो जाएगा और ये 13 सेंटीमीटर है। तो ये एक पैरेललोग्राम बन गया, ठीक है बच्चों। इसके बाद हमने क्या करना है, हमने हमारे पास एक साइड हाइपोटेन्यूज, ये वाली साइड तो आ गई, पर हमें एक ये वाली साइड चाहिए, हाइट को हमने निकालना है ना, तो हमें ये भी अगर हमारे पास बेस होगा तभी हम उसको निकाल पाएंगे, ठीक है। तो इसको हमने निकालना है, ठीक है। तो इसको हम पहले कैसे करना है वो हम देखते हैं। I hope इतना तो आपको समझ आ गया होगा कि हमने हाइट को निकालना है, तो पहले क्या किया, हमने इनको इक्वल कर दिया, तो हमने एक लाइन करके इसको पैरेललोग्राम बना दिया, ठीक है। मतलब कि क्वेश्चंस को आपने किस तरह सॉल्व करना है वो आपने देखना है। तो यहाँ पर हमने क्या किया, एक पैरेललोग्राम बना दिया, यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करके यहाँ पर पैरेललोग्राम बना दिया, ठीक है। तो पहले हम लिखेंगे, पहले हम क्या लिखेंगे, ए बी सी डी जो गिवन है, गिवन क्या है, A B C D is a trapezium, ठीक है, in which, in which, uh, parallel side A B equal to 10 centimetre and D C equal to 20 centimetre. और यहाँ पर आप लिखोगे नॉन पैरेलल साइड्स जो है A D equal to B C, ठीक है ना। अभी हमने इनको मेंशन करना है, A D B C equal to 13 centimetre, ठीक है। ये हमारे पास क्या गिवन है। अब हमने क्या किया था ड्रॉ, हमने ड्रॉ किया था, ड्रॉ ये क्या बना, बी एम परपेंडिकुलर बन गया डी सी के ऊपर, draw B M perpendicular D C and, और हमने B N parallel A D को ड्रॉ किया था, ठीक है। अब बच्चों इससे क्या हो गया, हमारे पास ये पैरेललोग्राम बन गया। तो हम लिखेंगे सो, यहाँ पर so A B N D is a parallelogram, parallelogram बन गया। तो यहाँ पर क्या हो गया, A D equal to B N, A D equal to B N equal to हमारा क्या हो गया 13 सेंटीमीटर। ये क्या opposite sides of parallelogram are equal, right बच्चों। उसके बाद ए बी और D N, A B equal to D N equal to 10 centimetre, तो यहाँ पर लिखेंगे opposite sides of parallelogram are equal, ठीक है बच्चों। ये हमारे पास आ गया। अब बच्चों हमें क्या चाहिए, ये चाहिए, ठीक है ना, एन सी। अब बच्चों पहले हमने क्या करना है, एन सी की वैल्यू को निकालना है। तो एन सी की वैल्यू क्या हो जाएगी हमारी, एन सी को हम कैसे निकाल सकते हैं, N C equal to D C में से हम डी एन को माइनस करके, D C minus D N, right बच्चों। तो एन सी, ठीक है, ये, ये हमारा क्या बन गया, एक आइसोसेलेस ट्रायंगल बन गया। आइसोसेलेस ट्रायंगल्स में क्या होता है, टू साइड जो हैं इक्वल होती हैं, राइट बच्चों। तो हम क्या करेंगे, पहले हम एन सी की वैल्यू निकालते हैं, ठीक है। तो एन सी की वैल्यू निकालने के लिए हम क्या करेंगे, जो ये बना है ना हमारे पास, अ, डी सी है, डी सी हमारे पास कितना है 20, और डी एन हमारे पास ऑलरेडी आ गया, डी एन कितना है 10 centimetre, minus ten equal to 10 centimetre. तो एन सी की वैल्यू क्या आ गई, 10 सेंटीमीटर आ गई, ठीक है बच्चों। अब हमने क्या करना है, यहाँ पर एन एम की वैल्यू निकालना है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे in triangle, in isosceles triangle, isosceles ट्राइंगल क्या बना ये, B N C, B N C, ठीक है। हमें ये वाले पार्ट को निकालना है, इन दोनों पार्ट को, ये तो हमारा निकाल दिया, ठीक है, इससे अब हमने इसको निकालना है, तो हम यहाँ पर in iso triangle, B N C जो है N M equal to M C, N M equal to M C. अब ये कैसे निकलेगा, हाफ, ये क्या है, जो एन एम है ये हाफ है किसका, एन सी का, मल्टीप्लाई एन सी, ठीक है बच्चों। तो हाफ एन सी कितने हमारे पास, टेन, टू फाइव ज़ा टेन, तो N M equal to M C equal to five centimetre. तो इसकी क्या आ गई वैल्यू, फाइव सेंटीमीटर। तो ये भी फाइव आ गया, ये भी फाइव बन गया। अब हमारे पास क्या आ गया, एक राइट ट्रायंगल बन गया, ठीक है। चाहे आप बी एम सी ले लो, चाहे आप बी एन ले लो, क्योंकि हमारे पास दोनों की वैल्यू आ गई, ठीक है, कुछ भी ले सकते हो आप। तो हम इस तरह लिखेंगे। अब यहाँ पर हम हाइपोटेनस, अ, का निकाल के, तो हमारे पास इसमें हाइपोटेनस बाय पाइथागोरस थ्योरम को निकाल के, हाइपोटेनस बोलते हैं, पाइथागोरस थ्योरम को निकाल के हम क्या करेंगे, इसकी जो है हाइट को निकाल लेंगे, ठीक है। तो हम लिखेंगे in triangle, right triangle B M C, हम इसको लेते हैं बी एम सी, ठीक है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे in right triangle B M C. अब यहाँ पर कहते हैं बी सी, ये हमारा क्या होता है, हाइपोटेनस होता है ना, तो हम लिखेंगे यहाँ पर B C equal to thirteen centimetre, ठीक है, और एम सी इक्वल टू कितना दिया है, फाइव सेंटीमीटर, ठीक है बच्चों, फाइव सेंटीमीटर है, ठीक है ना, फाइव सेंटीमीटर है। अब हम यहाँ पर लिखेंगे बाय पाइथागोरस थ्योरम, थ्योरम, ठीक है। तो ए सी स्क्वायर, तो यहाँ पर लिखेंगे, यहाँ पर इस तरह से लिख सकते हैं हम, अ, बी एम स्क्वायर, देखो चाहे आप B M square plus M C square equal to B C square, ठीक है, यही बनाना बी एम स्क्वायर, हमने इसको निकालना है, इन दोनों को ऐड करके हमारे पास ये वाली साइड आती है, ठीक है। तो हमने इस तरह से लिख दिया, तो मैंने यहाँ पर लिखा है बी एम स्क्वायर एक plus M C square equal to B C square. B M कितना है हमारे पास, बी एम कितना था, बी एम को तो हमने निकालना है, बी एम स्क्वायर को तो हमने निकालना है। एम सी हमारे पास फाइव स्क्वायर आ गया और बी सी हमारे पास थर्टीन स्क्वायर आ गया। तो बी एम स्क्वायर को हमने फाइंड आउट करना है, twenty five equal to thirteen thirteen ज़ा one hundred sixty nine, B M square तो यहाँ पर one sixty nine, twenty five यहाँ प्लस का यहाँ माइनस ट्वेंटी फाइव कितना आ गया, वन हंड्रेड फोर्टी फोर आ गया, ठीक है। अब यहाँ पर स्क्वायर है, स्क्वायर को हटाने के लिए क्या करेंगे, वन फोर्टी फोर आ जाएगा, तो ये कितना, किसका स्क्वायर है, ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व, तो हमारे पास कितना आ गया, ट्वेल्व सेंटीमीटर। तो बी एम जो हाइट है हमारे पास कितने आ गई, ट्वेल्व सेंटीमीटर, ठीक है। इसको ब्रैकेट में लिख भी सकते हैं हाइट।
ठीक है बच्चों, अब हमारे पास, अब हम निकालेंगे area of trapezium, area of trapezium. ठीक है, वो कहता है one upon two sum of parallel sides into height. One upon two, अब पैरेलल साइड क्या थी, टेन सेंटीमीटर एंड ट्वेंटी सेंटीमीटर। ठीक है, तो ten centimetre plus twenty centimetre और हाइट हमारे पास कितने आ गई, ट्वेल्व सेंटीमीटर। ठीक है बच्चों, अब इनको करेंगे टू सिक्स ट्वेल्व हो गया, टेन प्लस ट्वेंटी कितना आएगा यहाँ पर, thirty, thirty centimetre multiply six centimetre. तो मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, सिक्स थ्री ज़ा एट्टी, one hundred eighty square centimetre. ठीक है बच्चों, इस तरह से ये आपने क्वेश्चन जो है इलेवन को सॉल्व करना था, ये क्वेश्चन इलेवन था। ठीक है बच्चों, और यहाँ पर आप आंसर में लिख सकते हैं area of trapezium is 180 square centimetre. ठीक है बच्चों, अगर आपको हाइट नहीं दिया हुआ तो आप इस तरह से भी इसको एक पैरेललोग्राम बना देंगे, तो इस तरह से हम इसको क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, आई होप आपको क्वेश्चन इलेवन अच्छी तरह से समझ आ गया होगा। अगर वीडियो यूज़फुल लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching. Next video में हम क्वेश्चन ट्वेल्व को सॉल्व करेंगे। बच्चों ये क्वेश्चन ट्वेल्व भी बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है। बच्चों आई थिंक ये एक्सरसाइज भी आपको बहुत इंटरेस्टिंग लग रही होगी। आप इस एक्सरसाइज को सॉल्व करते हुए जरूर इंजॉय कर रहे होंगे। ठीक है बच्चों, जो नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं हम क्वेश्चन ट्वेल्व सॉल्व करेंगे।